जी, Microsoft Powerpoint 2010 के अंदर अब हम देखेंगे कि प्रेजेंटेशन को किस तरह खोला जाता है। प्रेजेंटेशन को खोलने के लिए हमें सबसे पहले बैक स्टेज व्यू में जाना होगा फ़ाइल के टैब के थ्रू। तो फ़ाइल के टैब पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारे सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगी और यहाँ पर बैक स्टेज व्यू में ओपन का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए। तो आपसे पूछा जाएगा कि किस फ़ाइल को आप खोलना चाहते हैं। तो आप ब्राउज़ करके उस फोल्डर तक जाइए जहाँ पर आपकी प्रेजेंटेशन पड़ी हुई है और उसके बाद उस पर क्लिक करके ओपन का बटन दबा दें तो आपके सामने ये आपकी प्रेजेंटेशन खुल जाएगी। एक और तरीक़ा जिससे आप अपनी प्रेजेंटेशन खोल सकते हैं वो है कीबोर्ड पर अगर आप कंट्रोल ओ करें तो आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स खुला हुआ आ जाएगा और इससे भी आप अपनी प्रेजेंटेशन क्लिक करके खोल सकते हैं। और एक और तरीक़ा ये है कि आप उस फोल्डर में जाइए जहां पर आपकी प्रेजेंटेशन मौजूद है। फ़र्ज़ करें मेरी प्रेजेंटेशन इस फोल्डर में है तो मैं इस पर डबल क्लिक कर दूंगा तो मेरी प्रेजेंटेशन खुल जाएगी मेरे सामने। और अगर मैंने ये प्रेजेंटेशन पहले खोली हुई है, फ़र्ज़ करें ये मैंने प्रेजेंटेशन पहले खोली हुई है, तो आपकी रीसेंट प्रेजेंटेशंस के अंदर ये प्रेजेंटेशन उसके नाम के साथ और उसकी पाथ के साथ आ जाएगा। तो आप उस पर क्लिक कीजिए तो आपके सामने ये प्रेजेंटेशन खुली हुई आ जाएगी। तो ये है मुख्तलिफ़ तरीके जिनसे आप प्रेजेंटेशन को ओपन कर सकते हैं Microsoft Powerpoint 2010 में।